Hi friends, welcome back to our channel. तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपका जो है वो किस कॉलेज में किस कैटेगरी का कितना सीट है। ये चीज़ जो है वो बहुत से लोगों को पता नहीं होती है और आज का इस वीडियो से जो है वो आपको काउंसलिंग में कॉलेज फिलिंग जो होता है वहाँ पे भी हेल्प होने वाली है कि आप जो है वो अपने अकॉर्डिंग कौन सा कॉलेज का चुनाव करोगे। ओके, तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले हम आपको बता दें कि कॉलेज का जो सीट मैट्रिक्स है वो आपका पिछले साल का लिया गया है। यह हम यहाँ पे इसलिए बता रहे हैं ताकि इससे जो है आपको यहाँ पे कुछ आइडिया मिल सके कि कॉलेज का कॉलेज में जो है वो सीट का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होता है, किस कैटेगरी का कितना जो है वो सीट होता है। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा कि लगभग प्रत्येक बीएड कॉलेज में जो है वो आपका सौ सौ सीट रहता है, ठीक है। तो इन सौ सीट में आपके कैटेगरी का, आप जिस कैटेगरी से बिलोंग करते हो उस कैटेगरी का कितना सीट रहता है। तो देखिए यहाँ पे अगर पिछले रिजर्वेशन की बात की जाए तो जैसे कि आपका सौ सीट हर कॉलेज में है, तो पिछले रिजर्वेशन के अकॉर्डिंग आपका जो है वो ओबीसी का रिजर्वेशन कितना था ये आपको पता होगा, फोर्टीन परसेंट था पहले, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए छः और आठ यहाँ पे फोर्टीन हो रहा है, तो फोर्टीन सीट जो है वो आपका ओबीसी के लिए रिजर्व था, जिसके अंतर्गत आपका B C one B C two आता है। ठीक उसी तरह एसटी के लिए छब्बीस परसेंट सीट रिजर्व रहता है, एससी के लिए टेन परसेंट सीट रिजर्व रहता है, ई डब्ल्यू एस के लिए जो है वो पहले आपका टेन परसेंट सीट रिजर्व रहता था, ठीक है। लेकिन अब देखा जा सकता है कि जैसा कि आपको भी पता है कि न्यू रिजर्वेशन वाला सिस्टम आ चुका है, जिसमें आपको जो है वो ओबीसी का रिजर्वेशन बढ़ा के, यानी कि पहले फोर्टीन था तो अब बढ़ा के जो है वो ट्वेंटी सेवन परसेंट कर दिया गया है। ठीक उसी तरह अगर हम लोग एसटी की बात करें तो यहाँ पे भी जो है वो आपका छब्बीस से बढ़ा के अट्ठाईस कर दिया गया है। एससी का पहले टेन था, अब जो है वो ट्वेल्व परसेंट कर दिया गया है, और ईडब्ल्यूएस का जो है वो सेम है। तो कहीं ना कहीं इसका बेनिफिट भी आपको इस साल से देखने को मिल सकता है, ठीक है। बाकी जैसे ही आपका जो है वो इस साल का सीट मैट्रिक्स आएगा हम आपको जो है वो अपडेट कर देंगे। ओके, तो यहाँ पे अब आपको समझ में आ गया होगा कि किस कैटेगरी का जो है वो कितना सीट रहता है। ओबीसी का अगर हम बात कर लें तो देखिए ओबीसी का में आपका B C one B C two आ जाता है, तो पहले की तुलना पहले जो होता था कि आपका फोर्टीन सीट था, ठीक है, लेकिन अब जो है वो आपका यहाँ पे सत्ताईस सीट आ जाएगा, यानी कि एक कॉलेज में सत्ताईस सीट। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं बहुत ही फ़ायदा होने वाला है, जो भी झारखंड से बिलोंग करते हैं उनको बहुत फ़ायदा होने वाला है। अब इसके इस तरीके से जो है वो आप लोग अपना गवर्नमेंट कॉलेज जिनको मिलता है वो भी देखते हैं कि उनको जो है वो गवर्नमेंट कॉलेज में सिलेक्शन होगा कि नहीं। जैसा कि आपको पता है कि चार गवर्नमेंट कॉलेज है, यानी कि चार सौ सीट। इन चार सौ सीट का अगर हम लोग पहले के रिजर्वेशन की तुलना में बात करें, ठीक है, तो चार सौ का यहाँ पे अगर हम लोग फोर्टीन परसेंट बात करते हैं तो चार सौ का यहाँ पे फोर्टीन परसेंट, ठीक है, तो देखिए छप्पन आता है, ठीक है, छप्पन सीट। तो पहले रिजर्वेशन के में आपका क्या है, ओबीसी का छप्पन सीट रहता था गवर्नमेंट कॉलेज में, लेकिन अगर आपको यहाँ पे रिजर्वेशन का फ़ायदा देखने को मिलेगा, ठीक है, तो यहाँ पे आपका जो है वो वही छप्पन सीट आपका बढ़ के 108 हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं आपको जो है वो यहाँ पे बहुत ज़्यादा फायदा मिलने वाला है, ठीक है। अब इससे आप पता लगा सकते हो कि जिनका भी ओबीसी में आपका कैटेगरी रैंक जो है वो 108 तक आता है या फिर 110 तक भी आता है, तो उनको जो है यहाँ पे गवर्नमेंट कॉलेज आसानी से मिल जाने का चांस है। मेरे नज़रिए से इस बार जो है वो आपको रिजर्वेशन का फ़ायदा देखने को मिल सकता है, ठीक है। बाकी इस बात को लेकर यहाँ पे कंफर्मेशन नहीं है कि मिल ही जाएगा, ठीक है। अगर रिजर्वेशन को पूरी तरह से पारित कर दिया गया होगा तो आपको जो है वो ज़रूर है यहाँ पे बेनिफिट जो है वो रिजर्वेशन का मिलेगा, सीट का संख्या जो है यहाँ आपके कैटेगरी के लिए बढ़ा दिया जाएगा, ठीक है। तो बस यही छोटी सी इन्फॉर्मेशन देना था इस वीडियो के माध्यम से। I hope कि आपको जानकारी जो है वो पसंद आई होगी। और अगर आप इस चैनल में नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे बीएड के रिगार्डिंग जैसे ही कोई नया इन्फॉर्मेशन आता है, ठीक है, सबसे पहले आपको जो है वो इस चैनल के माध्यम से अपडेट कर दिया जाता है। ओके, बाकी काउंसलिंग से रिलेटेड जितने भी आपके डाउट हैं आप कमेंट में पूछ सकते हो, या फिर डिस्कशन ग्रुप भी बना हुआ है वहाँ पे भी आप अपने प्रॉब्लम को जो है वो पूछ सकते हो। ओके, बाकी अगर आप टेलीग्राम से नहीं जुड़े होंगे तो जुड़ जाइएगा, क्योंकि किसी कारणवश अगर वीडियो नहीं बन पाता है तो हम जो है वो आपको टेलीग्राम चैनल में भी अपडेट कर देते हैं। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए इन्फॉर्मेशन के साथ।